मानवता को शर्मसार करने वाली यह घटना गोपालगंज जिले के गोपालपुर थाना क्षेत्र के एक गांव से निकल के सामने आ रही है। आपको बता दें कि हमारे साथ बगल में एक लड़की है जिसका उम्र मात्र 10 से 11 साल बताया जा रहा है और इसके साथ 45 वर्षीय गांव के ही एक युवक ने जोर जबरदस्ती करके इसके साथ दुष्कर्म करने का प्रयास किया है। हालांकि आपको बता दें कि ये बच्ची जो है कि अभी इसका मानसिक स्थिति सही नहीं है, पूरी तरह से जो है कि ठीक नहीं है। इसके साथ जो है कि जोर जबरदस्ती किया गया है। इनके परिवार के लोग हैं जो कि बताएंगे किस प्रकार से घटनाओं को अंजाम दिया गया और किस व्यक्ति ने इस घटनाओं को अंजाम दिया। ये बताइए कि घटना कैसे भइल, के कैले भाई घटना?
एनर्जीत गोड़ कर बाड़े सात बजे सात तारीख के सात बजे रात में ले गल बाड़े आ दस ए, जो आइल बा तो दस बजे रात में लेके आइल बाड़े।
तो सात तारीख के लेके गवन तरह लोग इनका पता ना चलू है?
पता चलू है ले मन तो बेहोश रहुए। बाइक पर बैठा के लियाल बड़ा तो लड़की बेहोश बिया।
अच्छा।
तो दवा बीरो खियाल बा, बुखार हो गल ढेर। तो दवा बीरो खियावनी, दवा बीरो खियाला के बाद पूछनी तब होश में आइली तो कहली जे गइल बा दल बानी।
हम्म।
तो हम कहली, कहाँ चल गइल तो बुढ़बक बाड़ी ना बोलेली उतना।
हम्म।
ना बोलेली तब बिहान हो तो तब हम गइनी तब सब हमार आदमी कहल जा थाना में जा। थाना में गइला के बाद हमार थाना कहलस कि ये ये गोपालगंज न तो जाइए जैसे सब काम हो जाई। तो तीन दिन थाना में रह के हमरा के चौथा दिन छोड़ दियल।
हम्म।
हो जा रिपोर्ट जा सब मेडिकल सब होके हो गइल। कहलो कि जा लो हम फोन करब तो फिर अयलो।
अच्छा, ये बताइए, ए बेरा मतलब एफ आई आर लिखाइल बा कि ना
ना ए बेरा ले अभी थाना सुतल बा, अभी ले बेरा ले कुछ दे थी कार्रवाई ना आइल जे का कैलस का ना कैलस। उनको अनर्जीत गोड़ के औरत हरजन थाना से केस कऽ दलत हमरा हाँ, उल्टे केस कैले बिया बी- मजबूत के मार काट कऽ के हमार बाँह तुरले बालू।
उल्टे केस कैले बड़ी।
दू महीना पहले के ओकर बाँह टूटल बा।
हम्म।
तो उ हरजन थाना केस से पुलिस आयल तो हमरा कहता जे उठा ले जाओ, तोर खिड़की तोड़ के, तोर ईंटा तोड़ के उठा ले जाए। बोल के गइल कि दस बजे दस बजे ले वहाँ ना पहुँचबे तो ग्यारह बजे केस हो जाई।
ये देख सकते हैं किस प्रकार से इनके हाथों में एक सनहा है और सनहा के रूप में ये दी थी, तो उसके बाद से जो है कि एफआईआर हुआ है। आपको बता दें कि इसमें 40 वर्ष बताया गया है रमेश चौहान, जो कि मुख्य रूप से इसी गांव के रहने वाले हैं और 10 वर्षीय बच्ची के साथ जो है कि दुष्कर्म करने का प्रयास किए हैं। उसके बाद से लड़की जब घर पे आई थी तो अपने मम्मी पापा को बताई, उसके बाद से जो है कि मेडिकल जांच का मेडिकल जांच हुआ है लड़की का?
हाँ, मेडिकल जांच हुआ है।
तो उसमें पाया गया कि हाँ दुष्कर्म हुआ है।
हाँ, पाया गया है, उसमें दुष्कर्म हुआ है।
अच्छा, ये बताइए कि वो जो इंद्रजीत राम है आपके गांव में अगल बगल आता है गुण है वो आता जाता था क्या घर पे?
इंद्रजीत गोंड है इंद्रजीत गोंड है। हाँ आता जाता था, अगल बगल में आता जाता था वो।
तो ये बताइए, उस दिन शाम को सात बजे लेकर के गया तो आप लोग पूछे नहीं कि कहाँ लेके जा रहे हो?
तो वहाँ था नहीं ना, हम लोग वहाँ बच्चे सब खेल रहे थे।
बच्ची की मम्मी भी नहीं थी?
नहीं, बच्चे की मम्मी खाना बना रही थी तो कहाँ जाएगी।
हम्म।
तो तीन अ, मतलब ले गया तो तीन घंटे बाद ला करके छोड़ा है।
तीन घंटे के बाद लिया गया छोड़ा वो।
अच्छा, बच्ची से पूछे कि कहाँ लेके गया था, कौन से अपने घर ले गया था कि कहीं बाहर लेके गया था?
बाहर ले गया था वो। बच्ची से पूछ सकते हैं कि क्या।
बच्ची अ, बाबू ये बताओ, तुमको लेके गया था तो अपने घर लेके गया था कि कहीं बाहर लेके गया था बाबू?
ना ना बाहर लेके लेकर आना के।
घर पे ले गया था?
घर पे लेकर।
ना ना, घर पे नहीं ले गया था वो।
मैं घर पे नहीं ले गया था?
वो इसको जूस हाँ, सरे में जूस पिलाया, गाड़ी पर बैठा के लेकर चला गया इसको।
मतलब कहीं सरे में कहीं। अच्छा ये बताइए, मान लीजिए कि हम सुने हैं कि आपके पटीदारी में पड़ोसी में शादी विवाह है, तो इस प्रकार का माहौल है तो बहुत गड़बड़ चल रहा होगा अभी।
हाँ, बहुत गड़बड़ चल ही रहा है। अब क्या किसे मुंह दिखाएंगे इससे शादी ब्याह का।
बताइए, कहीं ना कहीं एक पिता है जो समाज में अब निकलते होंगे तो कहीं ना कहीं जो है कि समाज का ताना भी सहना पड़ता होगा कि तुम्हारी बेटी के साथ ये हुआ वो हुआ, और पुलिस प्रशासन जो है कि अभी तक हाथ पे हाथ धर के बैठी हुई है, कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। हालांकि आपको बता दें कि पॉक्सो एक्ट के साथ साथ जो है कि तमाम तरह की संगीन धाराओं में केस दर्ज किया गया है और केस नंबर 78/23 है जो कि इस प्रकार से केस दर्ज किया गया गोपालपुर थाना क्षेत्र में। लेकिन अभी भी पुलिस प्रशासन जो है कि सोई हुई है, सख्ती से अ, साथ कार्रवाई नहीं कर रही है ताकि अभी तक जो है कि गिरफ्तार किया जाए। आपको बता दें कि वो पहले से भी 302 का मुजरिम रहा है और तमाम तरह के संगीन धाराओं में जो है कि उसके ऊपर केस दर्ज था। हालांकि फिर भी खुले में घूम रहा था, किसी को जो है कि प्रशासन का चिंता ही नहीं था, जिसकी वजह से एक और घटना को अंजाम दे दिया गया। आपको बता दें कि उसके घर में भी बड़ी बड़ी बेटियां हैं, शादी फिक्स किया था, लेकिन अपने इस घर की शादी को ना देखते हुए दूसरे के घर का जो है कि जो है कि इज्जत को बर्बाद करने का उसका शौक था और कहीं ना कहीं इसमें सफल भी रहा। अ, ये बताइए कि मान लिया अभी बड़ पड़ोसी में शादी बा लोग तो बहुत कुछ सोचत होई।
हम्म हाँ, शादी बा हमरा हमरा पटदारा में शादी बा। हम शादी में रोज पूछे आवनी रोज हम हम अपन अपन मुड़ी ना देखावे मैं कैसे हम जाई ना गीत गावे के रोज बोलावनी लो। ये बताइए अथी के बचिया के अन्याय देखाइलो हमरा सब ओकरा सजाई दिलो। हम बियाह शादी में केना जा पाएब जब बेनी है
अच्छा, पहले से उ जौन बाकी अ, मतलब कि उनका ऊपर केस रहल का?
हाँ, मुकदमा कइले बाड़े, मर्डर कइले बाड़े, अथी बदमाश हवन, चोर हवन, बंदूक लेके घूमेला, चाकू लेके घूमेला।
मतलब पहले से सब उ करत रहे हैं।
हाँ, सब करत रहले हँ, तो ओहि से उ एजा के लोग नइखे बोलत, डरा गइल बावे।
जाहिर सी बात है, आप थोड़ा कैमरा मूव करिए सर, यहाँ पे दिखाइए किस प्रकार से जो है कि काफ़ी बड़ी संख्या में गांव के लोग यहाँ पे अ, पहुंचे हुए हैं, लेकिन किसी का भी जो है कि हिम्मत नहीं कर रहा है कि उस व्यक्ति के खिलाफ कुछ बोला जाए। उन लोगों को डर लग रहा है कि अगर हम आज कुछ बोलेंगे तो कल हमारे साथ कुछ घटना हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके अगर गांव में कुछ हुआ है तो अगर आप लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो जो है कि वो खुले में घूमेगा, तो आज इनके परिवार के साथ हुआ, हो सकता है कल आपके परिवार के साथ हो जाए। तो उस प्रकार का जो मुजरिम है उसके साथ कुछ ना कुछ जो है कि करना चाहिए। माता जी बताइए, ऐसा घटना भइल बा, आप लोग इनका है नहीं कि कुछ बोलत?
सात बजे ले गइल बाड़े, सात बजे के कार ह, सात बजे ले गइले तो दस बजे ले आके छोड़ गइले।
जी। हाँ।
लड़की बेहोश रहली, दवाई खियावल गइल, पूछल गइल, गई रहे कर देले रहली।
हम्म। हम्म
अब इनकर महतारी एकदम घबरा रहली।
हम्म।
तो हमनी के कहनी जान देखनी जान तो थाना पर गइल गई तो थाना कोनो कार्रवाई नहीं करल हैं?
अच्छा, ए बेरा से ओकर बाद से अभी ले कोनो थाना सुनवाई नहीं कैले
थाना नहीं कोनो सुनवाई कैले। आज हमरा बेटी के ले जाई बिहन उनका बेटी के ले जाई, इज्जत बर्बाद करी।
तो यही मनोबल ओकर बढ़ी तो कुछ भी कर सकेला।
हैं? कुछ भी कर दी। चोर ह, बदमाश ह, डाकू ह, पहले के चोरी कैले बा, बदमाशी कैले बा, ओकर कई गो ए अथी ओकर सजा ऐसा कर देवे के चाही कि फेन फेन उ ए
ऐसन आदमी के कैसन सजा होखे के चाही?
ना तो सर जा ना तो सर जा ना तो मर जाए
नगर में अथी न कर मर जाए।
दादा दी कैसन सजा होखे के चाही?
हाँ।
ओइसन आदमी के ना तो मरिया जाना तो सरिया जा जेल में जिंदगी भर के।
तो फिर वो लोग काहे नहीं खिजाए इकट्ठा सब जन आवाज काहे नहीं खिजाए उठावो?
ओकर से उ- ओकर देहिया देख के डर लागला, कितना कंड कभल बाटे।
मने वही करत रहिए लोग कुछ बोले जना।
हाँ ओकर कुड़की हो जाला, बाकी ओकर आदत ना छूटेला।
अच्छा ये बताओ, ओकर जवान बेटी भी बा लोग घर में शादी भी रहल।
दू दू गो बाड़ी सा ओकर ओकर चलिए से शादी बियाह नहीं के होता।
हम्म। तो कहीं ना कहीं जो है कि पिता का जो है कि आचरण सही नहीं था, जिसके वजह से घर की बेटियों का शादी नहीं हो पा रहा है। और सात तारीख को जो है कि शाम को सात बजे वो व्यक्ति लेकर के गया, इंद्रजीत चौहान जो है वो लेकर के गया है।
चौहान नहीं है,
इसमें, इसमें इंदर रमेश
पिता है रमेश चौहान।
जी जी वो लेकर के गया है और शाम को सात बजे लेकर गया, दस बजे रात को लेकर के आया। बच्ची जब घर पे आई तो अपने मम्मी पापा को बताई, तो कहीं ना कहीं मेडिकल जांच में जो है कि ये सफल साबित हुआ है कि हाँ इसके साथ दुष्कर्म हुआ है। अ, मेडिकल के करावे लेके गए हम पुलिस साथे गए हुए
पुलिस, हाँ पुलिस साथे गए रहन, गोपालपुर थाना के पुलिस लेके गइल बड़ा तीन दिन, तीन दिन गइल बड़ा तब रिपोर्ट जांच सब मेडिकल सब ओके गइल बा।
मनो में बाकी हाँ बैल बा घटना।
बाटे, सही बाटे। तो जगह मैडम भी बोलत रही हमरा के जे तू लड़का पैदा कैले बाड़ू तो लड़का के लगल रह। तो हम बोली कि हे मैडम जी हम गरीब गुरबा आदमी है, का- मजदूरी करे जात हनी, मजदूरी कर के लेके किन के खाता नहीं, तो क गरीब बच्ची के लेके हम बैठल रही।
ये पुलिस बोला है कि ब- बच्ची के साथ रहो, डॉक्टर डॉ- डॉक्टर।
मैडम बोला, मैडम जो हाँ हाँ मैडम जो है
तो ये बताइए, मान लीजिए कि हमारे घर में बेटी होगी तो क्या चौबीस घंटा हम उसके पास ही रहेंगे?
तो हम बोली ए मैडम जी ये गरीब गुरुआ बानी से तब बताई हमनी के बन बनियारी कऽ के खाए सो, तब काहे उठा के ले जाई बेची के? ओकरा बेटी नहीं खे, अपना बेटी के लगे जाओ, ओकरा सजा चाही, सजा चाही।
यानी अब पुलिस डॉक्टर का डॉक्टर का कहना है कि अगर घर में बच्चे होंगे तो साथ में रहना है।
नहीं, डॉक्टर इसलिए बोल रहा था कि अपना बच्चे को संभाल के रखो।
तो मैंने बच्चे में गलती है उसके हिसाब से, तो वो काहे बोल रही है ऐसा?
इसी बच्चे में थोड़ी गलती है, गलती है। तो वो ऐसे पता नहीं क्यों बोल रही थी जो अपने बेटी को संभाल के रखो। अब बेटी, अब बेटी बच्चा पैदा करेंगे तो क्या घर ही में प- स्कूल नहीं जाएगा?
बे- दस साल की हो गई है, पढ़ने नहीं जाएगी ये, पढ़ने तो जाती ही होगी।
स्कूल नहीं, स्कूल तो हाँ स्कूल जाती है, स्कूल नहीं जाएगी तो क्या शिक्षा थोड़ी मिलेगा, घर में थोड़ी कोई बैठा के पढ़ाएगा। लेकिन उसको कड़ी से कड़ी सजा, उसको फांसी का सजा होना चाहिए, जैसे भी हो उसको पकड़ के प्रशासन उसको सजा चाहिए, फांसी।
सजा चाही।
अ, ये बताइए आप काम क्या करते हैं?
हम तो मजदूरी करते, अभी मजदूरी करने गए थे, अभी आए मजदूरी।
मजदूरी करके अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं।
हाँ, हाँ।
तो बताइए आप जाते होंगे तो लोग ताना भी मारते होंगे ना?
तो ताना मारेंगे तो क्या करेंगे?
बताइए, पिता किस प्रकार के सिसक सिसक के रो रहे हैं। बताइए, मजदूरी करते हैं और जो है कि जाते हैं काम करने के लिए तो लोग जो है कि ताना मारते हैं। माता जी ये बताई, अभी घर से फरार वालो?
हाँ, घर से फरार, वो दिने से फरार बालू। ए टेम्पू से सारा सामान लाद के उनकर औरत भगा देली बेटी के पता ना कौना देश में। आ उ औरत एगो बिया त उ भागल फिरतिया बाजारी बाजारी भागल फिरेली।
हम्म।
हाँ, बाजारी बाजार भाग।
और बच्ची के उम्र कितना बा?
हमारा बच्ची के उम्र दस साल के बा।
आ उनकर कै साल के उम्र बा?
उनकर चालीस पैंतालीस के बा।
चालीस पैंतालीस साल के बाद पहले से आवत जात रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, आवत जात रहले, बगल में आवत रहले, हमारा घर पर ना आवत रहले, बगल में अइहे जइहे घूमिए।
उनका बेटी सबके शादी भी तय रहलक
हाँ, उनका बेटी के शादी तय रहल हवे, शादी होके वाला रहा तब उ ए- अपना बेटी के पास चल जैती शादी करा के इतना अथी रहल तो ओकरा अपना हवस रहल तो अपना बेटी के पास जाई तो बेटी के शादी कर के ओकरा का जरूरी रहल हवे, दूसरा बेटी के काहे इज्जत बर्बाद करता, दूसरा बेटी के इज्जत बर्बाद करे, दूसरा के बेटी या ओकर बेटी या हमनी के बेटी नहीं सर।
इतना हवस रहलक। जाहिर सी बात है, कहीं ना कहीं जो है कि ये बच्ची का जो है कि मानसिक विकास कितना हुआ होगा आप लोग सोच सकते होंगे। और ये बच्ची जो है कि अभी कुछ बोल नहीं पाती है, हालांकि इसका आवाज़ जो है कि लटपटाता है जिसकी वजह से अभी कुछ बोल नहीं पाती है, मासूम सा बच्ची है। हालांकि देखिए किस प्रकार से जो है कि इस बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ है। तो फिर से हम आपको बता दें कि ये गोपालपुर थाना क्षेत्र के एक गांव का है, जो कि इस प्रकार का जो है कि संगीन मामला देखने को मिला है। आप लोग जो है कि इस मामले के बारे में क्या सोचते हैं और ऐसे परिवार को किस प्रकार से सज़ा देनी चाहिए, कमेंट करके जरूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।